राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने हरियाणा सीईटी मेंस की तैयारी करने वाले भाई बहन सभी को राम राम। हरियाणा सीईटी मेंस का जो रिजल्ट है वो कल रात को डाल दिया गया है, आप सभी ने देख भी लिया होगा। जिन्होंने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। लेकिन जो डिटेल रिजल्ट है उसमें कुछ खामियां हैं, तीन ऐसी खामियां हैं जो मुझे पता लगी हैं, बिल्कुल डिटेल में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखिए, सबसे जो पहली सबसे बड़ी जो खामी आई है ना, वो आई है भाई एक्सपीरियंस के मार्क्स की। जो एक्सपीरियंस के मार्क्स जिन्होंने प्रीलिम्स में क्लेम कर रखे हैं ना, तो उन बच्चों का कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट्स नहीं किया चेक आयोग ने कि जिससे पता लगे कि ये जो एक्सपीरियंस के जो मार्क्स जो क्लेम किए हैं वो सही किए हैं या फिर गलत किए हैं। काफ़ी कैंडिडेट आपको ऐसे मिलेंगे जिनको एक्सपीरियंस के नंबर जो है ना वो पाँच नंबर मिल रहे हैं, लेकिन उनके पास में एक्सपीरियंस है ही नहीं। तो ऐसे कैंडिडेट की कैसे पता लगेगा आयोग को कि इनको एक्सपीरियंस के नंबर देने हैं या फिर नहीं देने हैं। अब मान लीजिए एक कैंडिडेट है, उसने सीईटी के जो प्रीलिम्स में तो एक्सपीरियंस के नंबर ले लिए, पाँच नंबर लेके उसने अपना चार गुना में स्थान बना लिया, ठीक है, चार गुना में आ गया। लेकिन उसने क्या किया है, मेंस के लिए जब फॉर्म भरा तो उसने क्या है उस टाइम पर जो है वो एक्सपीरियंस नहीं लगाया, एक्सपीरियंस नहीं लगाया भाई कि मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। तो क्या आयोग इसका जो प्रीलिम्स का जो डाटा था जिसमें इसने एक्सपीरियंस का नंबर क्लेम किए हैं, क्या उसे चेक करेगा? मुझे तो नहीं लगता भाई आयोग चेक करेगा, क्योंकि आयोग सिर्फ देखेगा मेंस का, मेंस का डाटा चेक करेगा कि मेंस में इसने क्या-क्या लगाया है और किस बेस पे हमें इसका सिलेक्शन करना है। तो सबसे पहली ड्यूटी तो आयोग की यही है कि जो एक्सपीरियंस के जिन्होंने नंबर क्लेम किए हैं ना, इसको वेरीफाई करे, चाहे चार पाँच दिन ज़्यादा लग जाएं भर्ती होने में, लेकिन इनको क्लेम जो जिन्होंने किया है ना, एक बार इनको वेरीफाई ज़रूर करे कि भाई ये सही हैं या फिर गलत हैं, ठीक है। या तो क्या है, आयोग के पास में काफ़ी ऑप्शन होते हैं, या तो विड्रॉ का ऑप्शन दे दे जिन्होंने गलत कर रखे हैं क्लेम, विड्रॉ कर लो भाई, ठीक है। या फिर ऐसा कोई मतलब या तो उनका डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड करवा ले, कुछ भी बहुत तरीके हैं आयोग के पास में। लेकिन इसकी जो है ना ऑथेंटिक, मतलब जो ऑथेंटिसिटी की गारंटी जो है ना वो आयोग को ही लेनी पड़ेगी कि भाई ये जो एक्सपीरियंस के नंबर है हमने सही बंदे को दिए हैं, क्योंकि यहाँ पे सिलेक्शन तो नहीं हो रहा, लेकिन चार गुना भी सिलेक्शन से कम नहीं है, क्योंकि चार गुना में अगर बच्चा नहीं आता है ना तो उसका जिम्मेदार कौन है? अगर ये एक्सपीरियंस वाला बच्चा अगर फर्जी नंबर लेके अगर चार गुना में बैठता है तो उसका जिम्मेदार कौन है? तो आयोग को ये सबसे पहली ड्यूटी है कि एक्सपीरियंस वाले बच्चों को फाइंड करे, सही वाले को नंबर दे, गलत वालों के नंबर काट ले, क्योंकि ये एक बड़ा लूप होल सामने आया है। अब मैं बात कर लेता हूँ सेकंड। सेकंड जो है ना, मेरे साथ में आज एक भाई हैं, एक्स सर्विसमैन है, उस भाई ने मुझे बताया कि एक्स सर्विसमैन में कुछ बच्चों ने फॉर्म डाले हैं, मतलब उनके लिंक में ही है, उसका रोल नंबर भी है मेरे पास तो, लेकिन उस बंदे को एक्स सर्विसमैन के हिसाब से उसने फॉर्म भरा था और उसको सोशियो इकोनॉमिक के जो नो जॉब वाले नंबर है ना, नो जॉब के, वो पाँच नंबर मिल रहे हैं भाई, ठीक है। एक्स सर्विसमैन है और उसको पाँच नंबर जो है वो नो जॉब के दिए गए हैं। तो ये आयोग की ड्यूटी बनती है कि भाई वो चेक करे कि किसने नंबर क्लेम करे हैं और किसने गलत क्लेम करे हैं, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि एक्स सर्विसमैन को पाँच नंबर जो हैं वो नो जॉब के दिए जा रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं गलत है। तो ये भी एक आयोग को ठीक करना है भाई, ये चीज़ें गलत हो रही हैं। एक सबसे बड़ी चीज़ और सामने आई है, जब विड्रॉ किए गए थे ना, जो बच्चों ने विड्रॉ कर लिए थे अपने मार्क्स, उनके जो मार्क्स है ना वो जो है कुछ बच्चों के तो विड्रॉ कर लिए और कुछ के नहीं किए। अब क्या है, बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, ये मैसेज भी आ रहे हैं कुछ के कि भाई ये जो हमने नंबर जो विड्रॉ किए थे ना, लेकिन हमारे अभी भी लिस्ट में शो हो रहा है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने विड्रॉ किए थे तो उनके विड्रॉ कर लिए गए हैं। एक भाई है जिनके परिवार में तीन मेंबर हैं, तीनों ने विड्रॉ किए थे और तीनों के ही विड्रॉ हो चुके हैं। लेकिन कुछ भाई ऐसे भी हैं जिन्होंने विड्रॉ तो किए थे लेकिन विड्रॉ हुए नहीं हैं, तो उनकी क्या क्या गलती है भाई। तो आयोग की ड्यूटी बनती है सारी चीज़ें दोबारा से चेक करें, चाहे पाँच दिन दस दिन, मैक्सिमम दस दिन तक आप ले लो, लेकिन यो जो नंबर जो एक्स्ट्रा मिल रहे हैं ना, इसको किसी ना किसी तरीके से वेरीफाई कर लो, क्योंकि वेरीफाई करने के बाद में क्या होगा, जो बंदा रियल है ना, जो जेन्युइन बंदा है, जिसको ये हकदार है, ये पाँच नंबर मिलने चाहिए, उसको पाँच नंबर मिलेंगे और वो चार गुणा में शामिल हो पाएगा। तो ये तीन चीज़ें हैं, ये तीन बड़े लूप होल हैं जिससे ये भर्ती जो है ना वो कहीं ना कहीं गलत तरीके से जा सकती है। तो अभी मौका है, अभी एग्ज़ाम जो है उसमें टाइम है, शेड्यूल भी अभी डिसाइड नहीं किया है, चाहे दस दिन लेट कर लो, लेकिन ये चीज़ें जो है ना ये क्लियर कर दो, क्योंकि बाद में भर्ती कभी फंसेगी नहीं, ठीक है। मान लीजिए अगर आप इनको बिना कुछ इनको ठीक किए ही अगर आगे बढ़ते हो ना, तो इस भर्ती के फंसने के चांसेस बन जाते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं ये पहले आप कर लो, उसके बाद में ही इस भर्ती को आगे आप लेके जाओ, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना करनी मैंडेटरी हैं, ज़रूरी हैं भाई, ये ये बहुत ज़रूरी हैं। अब एक्स सर्विसमैन को पाँच नंबर जॉब के दे रखे हैं, क्या मतलब इस चीज़ का। कुछ बच्चों ने जो विड्रॉ किए उनके विड्रॉ नहीं कर रखे, बताओ, ठीक है। जिन्होंने एक्सपीरियंस, जिनके पास में एक्सपीरियंस नहीं है, उसने एक्सपीरियंस के जो मार्क्स हैं वो क्लेम कर दी प्रीलिम्स में, तो उसको नंबर दे दिए, उसी बच्चे ने मेंस में नहीं क्लेम किया तो उसको हटा देंगे, लेकिन चार गुना में तो आ गया वो। तो ये कुछ लूप होल या कुछ गलतियाँ या फिर आप ये मान सको तो भाई ये एक ऐसी कमियाँ हैं आयोग की जो सुधारनी ज़रूरी है एग्ज़ाम से पहले, बाद में इनका कोई सोल्यूशन नहीं होगा, जो होगा पहले ही होगा। तो मैंने सब कुछ बता दिया है लगभग। इसके अलावा ये वीडियो मैं चेयरमैन साहब के पास में भेजूंगा, जिससे शायद उनके बात समझ में आ जाए और इस चीज़ के ऊपर वो कोई काम करें या फिर इस चीज़ को एक्शन में लेके आएँ। तो ये वीडियो आप सभी को समझ में भी आ गई होगी कि क्या-क्या यहाँ पे कमियाँ रही हैं जो डिटेल रिजल्ट में। बाकी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.